नमस्कार दोस्तों, स्वागत है गवर्नमेंट एजुकेशन में। मेरा नाम है जितेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम कर्नाटक से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हों तो यहाँ पर हम 40 प्लस क्वेश्चन देखेंगे, 14 प्लस जो आपके हर एग्जाम के लिए बेनिफिशियल हैं। तो चलिए बिना देरी के हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, जो क्वेश्चन है उनके आंसर देखेंगे और इन्हीं से जो है वो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आपके। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, मैसूर राज्य का नाम किस वर्ष परिवर्तित कर कर्नाटक किया गया था? तो इससे पहले जो है ये मैसूर हुआ करता था और ये जो है वो 1973 में जो है ये परिवर्तित कर दिया गया था कर्नाटक में। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्पी स्मारक कर्नाटक के किस जिले में है? तो I hope सभी को पता होगा, ये जो है वो बेल्लारी जिले में है। इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, हम्पी स्मारक जो कि कर्नाटक में स्थित है और कर्नाटक में जो है वो बेल्लारी जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, कर्नाटक की साबरमती नदी का कौन सा प्रसिद्ध जलप्रपात है? तो इसका आंसर हो जाएगा जोग जलप्रपात। जोग जलप्रपात के बारे में अगर कुछ भी आपको जानकारी है जो कि इम्पोर्टेंट है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि जोग जलप्रपात जो है वो किस लिए जाना जाता है। तो ये कर्नाटक में और कौन सी नदी पर है? साबरमती नदी पर। नेक्स्ट है, हम्पी नगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो हम्पी नगर जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है? ये जो है वो तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है कि कर्नाटक राज्य की स्थलीय सीमा कितने राज्यों से स्पर्श करती है? किसी भी राज्य की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, तो जो भी राज्य रहता है उसकी स्थलीय सीमा किस किस राज्य से, किस देश से जो है वो टच करती हैं, तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर कर्नाटक की बात की गई है तो ये जो है वो छः राज्यों से टच करती है। छः राज्य कौन कौन से हैं, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट है, कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? तो यहाँ पर ध्यान रखना नहीं है, तो ये जो है वो इसका आंसर हो जाएगा हेमावती नदी। बाकी भीमा नदी, तुंगभद्रा नदी और घटप्रभा नदी, ये सभी जो है वो कृष्णा नदी की सहायक नदी हैं। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण राजा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये जो है वो कावेरी नदी पर है। इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक का क्षेत्रफल के अनुसार भारत में कौन सा स्थान है? तो कर्नाटक की बात की जा रही है तो ये जो है वो षष्ठम जो है ये स्थान है। इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। ओके, तो ये छठवा, अगर आपको हिंदी समझ में नहीं आ रही हो तो छठवां स्थान है। पहले आपको याद रखना है, पहला राजस्थान है, दूसरा जो है वो मध्य प्रदेश है, और उसके बाद जो है वो यहाँ पर बात की जाए तो राम महाराष्ट्र है, ठीक है। तो राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, तो राम महान हो आप, तो इस तरीके से याद कर सकते हो आप। अगला क्वेश्चन है, गोल गुंबज कर्नाटक के किस जिले में स्थित है? गोल गुंबज जो कि कर्नाटक में है, तो ये जो है वो बीजापुर जिले में स्थित है। इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये जो है वो कर्नाटक है। तो कर्नाटक में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी होती है और कॉफ़ी में जो है वो कैफीन पाई जाती है, तो ये भी याद रखना है। सबसे बड़ा जो राज्य उत्पादक राज्य है वो कर्नाटक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक राज्य में स्थित नहीं है? तो यहाँ पर कर्नाटक राज्य में कौन सा स्थित नहीं है? संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो ये जो है वो बात की जाए, देखिए संजय देखा जाए तो संजय राष्ट्रीय उद्यान अगर देखा जाए तो ये जो है वो मध्य प्रदेश में पड़ता है, तो ये भी याद रखना। बाकी बांदीपुर, नागरहोल और बन्नेरघट्टा, तो ये सभी जो है वो कर्नाटक में, खासकर आपसे बांदीपुर और बन्नेरघट्टा जो है वो राष्ट्रीय उद्यान पूछ लिए जाते हैं, तो इनको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी कर्नाटक की प्रसिद्ध झील है? तो कौन सी है? इसका आंसर हो जाएगा बेलांदुर झील, यानी ए ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि नीलगिरी की पहाड़ियों में कौन सी जनजाति पाई जाती है? नीलगिरी पहाड़ी जो कि कर्नाटक में पाई जाती है, तो ये जो है वो कौन सी जनजाति पाई जाती है? ये पाई जाती है टोडा जनजाति। तो नीलगिरी की पहाड़ियों में टोडा जनजाति पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, बाबा बूदन की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो हम कर्नाटक की बात कर रहे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटक। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक का कौन सा क्षेत्र खनिज उत्पादन के लिए भारत में महत्वपूर्ण स्थान रखता है? तो ये जो है वो धारवाड़ है। तो धारवाड़ क्षेत्र जो है वो खनिज उत्पादन के लिए जाना जाता है कर्नाटक में, तो ये महत्वपूर्ण स्थान है खनिज उत्पादन के लिए। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक के किस शहर में कॉफ़ी बोर्ड का मुख्यालय है? अब कॉफ़ी सबसे ज़्यादा यहीं पर होती है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सी शहर में जो है वो कॉफ़ी बोर्ड है, तो ये जो है वो बेंगलुरु में है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट है, कर्नाटक के किस शहर में कॉफ़ी अनुसंधान केंद्र स्थित है? तो पहले पिछले वीडियो में यहाँ पर देखिए कंफ्यूज मत होना, कॉफ़ी बोर्ड पूछा गया है और यहाँ पर पूछा गया है कॉफ़ी अनुसंधान केंद्र। तो कॉफ़ी अनुसंधान केंद्र जो है वो चिकमंगलुरु में है, तो सी ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। अगला है कि पश्चिमी घाट में स्थानांतरण कृषि को किस नाम से पुकारा जाता है? तो जो पश्चिमी घाट है वहाँ पर जो कृषि होती है, स्थानांतरणशील कृषि होती है, तो उसको किस नाम से जाना जाता है ये पूछा गया है, तो कुमारी। इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन।
नेक्स्ट है, देश में रेशम उत्पादक उद्योग का सर्वाधिक स्थानीयकरण किस राज्य में हुआ है? तो कर्नाटक में हुआ है ये, कर्नाटक की बात कर रहे हैं तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। कोलार की खदान किस लिए जानी जाती है? तो कोलार की खदान जो कि कर्नाटक में है और ये जो है वो हीरे के लिए, सोना सोना के लिए जानी जाती है। कोलार जो है वो सोना के लिए जाना जाता है, हीरे के लिए नहीं जाना जाता। हीरा जो है वो मध्य प्रदेश के पन्ना में पाया जाता है, हीरे की खदान है, लेकिन कोलार जो है वो सोने के लिए जाना जाता है। जैसे आपने मूवी देखी होगी के जी एफ कोलार फील्ड, तो ये जो है वो सोने के लिए जानी जाती है। अगला क्वेश्चन है कि न्यू मंगलूर बंदरगाह से ईरान को क्या निर्यात किया जाता है? तो न्यू मंगलूर बंदरगाह से ईरान को क्या निर्यात किया जाता है ये पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा लोहा अयस्क। तो यहाँ पर याद रखने वाली बात यह है कि न्यू मंगलुरु बंदरगाह जो है वो किस राज्य में है? तो कर्नाटक में है। अगला क्वेश्चन है, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज का मुख्यालय कहाँ पर है ये पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा मैसूर में। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, नेशनल एरोनॉटिक लेबोरेटरी का मुख्यालय कहाँ है? तो ये जो है वो बेंगलुरु में है। जो नेशनल एरोनॉटिक जो पार्ट बनाती है लेबोरेटरी है, तो ये जो है वो बेंगलुरु में स्थित है। अगला है, कैगा एटॉमिक पावर प्लांट किस प्रदेश में स्थित है? तो कैगा एटॉमिक पावर प्लांट जो है वो ये कर्नाटक में स्थित है। अगला है, इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री लिमिटेड का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? तो इंडियन बात की जा रही है टेलीफोन की, तो ये जो है वो बेंगलुरु है। तो बेंगलुरु को बात की जाए तो सिलिकॉन सिटी के नाम से भी जानी जाती है। ओके, तो ये भी याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय है, तो इसका आंसर हो जाएगा मैसूर में। तो मैसूर में जो है वो केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बांध कर्नाटक में है? तो यहाँ पर बात की जा रही है बांध कौन सा है कर्नाटक में, तो इसका आंसर हो जाएगा अलमाटी। अलमाटी जो है वो कर्नाटक कर्नाटक में स्थित है। हीराकुंड की बात की जाए तो ये उड़ीसा में है, जो कि सबसे ऊंचा बांध है, तो ये भी याद रखना है। अर्कावती, अमरावती, भवानी, हेमावती एवं कावेरी किसकी सहायक नदियां हैं ये सभी? तो ये जो है वो किसकी सहायक नदियां हैं? कावेरी की। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट है, भारत में कच्चे नमक का सर्वाधिक उत्पाद किस राज्य में किया जाता है? तो ये किया जाता है कर्नाटक में। नेक्स्ट है, यहाँ पर कावेरी नदी का उद्गम स्थल क्या है? तो कावेरी नदी जो कि कर्नाटक में बहती है और उसका उद्गम स्थल जो है वो ब्रह्मगिरी पहाड़ी है। तो बी ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दक्षिण पश्चिमी railway का मुख्यालय कहाँ है? तो दक्षिण पश्चिमी रेल मुख्यालय जो है वो हुबली में है, जो कि कर्नाटक में पड़ता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय राजमार्ग का जीरो सेवन किस प्रदेश से होकर नहीं गुजरता है? तो ये जो है वो कर्नाटक से होकर नहीं गुजरता। बाकी तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल ये सभी से जो है वो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि जनसंख्या के अनुसार कर्नाटक भारत में स्थान है। तो भारत में पूछा गया है स्थान कौन सा है, तो इसका आंसर है आठवां। ओके, वैसे आठवां स्थान है और अगर देखा जाए सबसे ज़्यादा जो है वो कहाँ पर, यूपी में सबसे ज़्यादा जनसंख्या पाई जाती है। नेक्स्ट है विश्व विश्वेश्वरैया आयरन और स्टील प्लांट कहाँ स्थित है? तो विश्वेश्वरैया आयरन और स्टील प्लांट जो है वो यहाँ पर पूछा गया। देखिए यहाँ पर कर्नाटक में तो स्थित है, लेकिन कर्नाटक में कौन सी जगह स्थित है? तो भद्रावती जो है यहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट है कुद्रेमुख खदान की किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो कुद्रेमुख खदान जो है वो किस लिए जानी जाती है? लोहा के लिए जानी जाती है, लोहा के लिए, लोहा अयस्क जो कि यहाँ से ट्रांसपोर्ट किया जाता है, निर्वात किया जाता है। नेक्स्ट है बगीचों का शहर किसे कहा जाता है? तो बगीचों का शहर की बात की जा रही है तो आई होप सभी को पता होगा इसका आंसर। इसका आंसर हो जाएगा बेंगलुरु को, बगीचों का शहर। नेक्स्ट है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो जो कि इसरो के नाम से जानी जाती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बेंगलुरु। अगला है कर्नाटक राज्य का राज्य पशु कौन सा है? तो ये पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा भारतीय हाथी। हाथी की बात की जाए तो जो बांदीपुर नेशनल पार्क है जो कि कर्नाटक में है, तो यहाँ पर जो एशियाई हाथी के लिए भी जाना जाता है, तो इसीलिए वो बांदीपुर नेशनल पार्क जो है वो फेमस है ज़्यादातर। नेक्स्ट है जैन तीर्थ श्रवण बेला कर्नाटक किस जिले में स्थित है? तो श्रवण बेला जो है वो किस जिले में है? हासन जिले में है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट है एशिया का पहला जल विद्युत संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया? तो एशिया का सबसे पहला जो किया गया था वो कहाँ पर किया गया था? ये किया गया था शिव समुद्रम में। तो ये क्वेश्चन जो है देखा था काफ़ी एग्जाम में मैं पूछा भी गया है, पहला विद्युत संयंत्र केंद्र है तो याद रखना है शिव समुद्रम। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा बंदरगाह कर्नाटक में है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यू मंगलोर, मालापेला, ताड़ी, यानी उपरोक्त सभी जो है ये बंदरगाह जो है वो बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट है यहाँ पर एम चिन्नास्वामी स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो एम चित्रा स्टेडियम जो है ये बेंगलुरु में है। अगला क्वेश्चन है कर्नाटक के किस जिले की सीमा आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से स्पर्श होती है? तो यहाँ पर जिला पूछा गया है कर्नाटक का कौन सा जिला है जो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से स्पर्श होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा रायचूर। रायचूर जो है वो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से टच करता है। नेक्स्ट है कोकर्ण पर्यटन क्षेत्र किस राज्य में है? कोकर्ण पर्यटन क्षेत्र जो है ये कर्नाटक में है।
और लास्ट क्वेश्चन है हमारा ये, कर्नाटक की जो समुद्री सीमा पूछी गई है कि ये जो है वो इसकी कितनी लंबाई है, तो इसकी जो है वो 280 किलोमीटर जो है इसकी लंबाई है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। ओके, तो ये थे आज के क्वेश्चन। कर्नाटक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको हमने देखा है, और आपके आने वाले किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हों यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो आप अच्छे से इन पैंतालीस क्वेश्चनों को जो है वो अच्छे से रिवाइज करते रहिएगा। तो आज के इस वीडियो में मिलते हैं, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। जो भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।